असलाम लेकूम राब्या हिस किचन में वेलकम है आज हम अपने युवस के लिए बना रहे हैं सिंगापुरियन राइस सिंगापुरियन राइस के लिए हमने पहला स्टेप तयार कर लिया है यह हमने चावल बना लिये हैं कि उनकी वीडियो लंबा जाएगा अभी हम इसने ठोड़ा सा डिफरेंट क्या दिये हैं कि जब भी हम सिंगापुरियन राइस खाते ना तो बहुत साधे से होते हैं हमने इसमें दाला है थोड़ी सी गिरीन अनियन थोड़ा सा बलेक पेपर और थोड़ा सा विनेगर थोड़ा सा जीनो मोटो चाइनिस नमा यह देके हमने थोड़ा सा दो चमच ओएल दाल के इस पे हलकी दम पर रख दिया है बस यह पहला होगे अभी जूसरा स्टेप पर च अब में चाइब बनारी है जादा है आप चाहें तो एक इसकी एक भी पैकिक डाल सकते हैं अभी चलते हम इसमें दालते हैं स्पैगेडी से यह देखिए हमने दो इस पैगेडी से दाल दिये पानी में बोएल होने के लिए और यह इसमें नमक थोड़ा सा विनेगर एक तरफ यह हमें स्पेगडीज वोयल करके निकाल दिया है यह देखिए पुई फुली फुली है वोश करके ठंडे पानी से एक टेबल स्पून वोयल लगा के हमें छोड़ दिया है यह अभी हमने ले लिए इसकी सोस बनाने के लिए संगापुरीन राइस के लिए यह हम इसमें दालेंगे 1 कप के हिसाब से मेवनीज यह देखिए एक कप के हिसाब से यह दाल देंगे तो इसी जैदा कम हो जाएं दे लेकर हमने मैवनीज दाल दीये अभी हमीज मे दालेंगे चिली गार्लिक स्वूस दो टेबल स्पून और ये चिली सोस वन टेबल स्पून बस अभी हम इसे फैंट देंगे अच्छी तरीके से जब तक फैंटेंगे इसके किनके मसाले एकलम सही मिक्स ना हो जाए मैयोनिस में और ये सोस के तलर में नहीं आ जाए ये देखिए जी हमें सोस तयार कर लिए अभी हमें एक खाड़ी कोटल लेंगे केचप की अभी हम इसमें सोस को भर लेंगे सब इस तरह से हम भर लेंगे सोस को अभी हम चलते हैं स्पैगेटिस बनाने की तरफ ये हमने अतरख लसन चोल परके ले लिया है ये हम आदा दाले मिक्स लिए आदा हम इसमें डाल देंगे और असा इसे बूंग लेंगे और ये जो वाइट प्याज है हरी जो प्याज हुश्की वाइट पाइप पाट हम इसमें डाल देंगे इसे भी हम बूंग लेंगे अभी हम इसमें सबजियां डाल देंगे ये कैरेट है ये दाल देंगे हम सब्सक्राइब कच्छी पकी बनानी है करंची सी और ये इसमें शिम्रा मिर्च डाल देंगे इसे भी हम बूंड लेंगे अभी हम इसमें दालेंगे कैबिज सब्सक्राइब करेंगे ये अभी सब्सक्राइब करेंगे दो टेबल स्पून विनिगर दाल देंगे छिली गारलेक टेमेटो सोस दारीं तो तेबल स्कून सोय सोस दारीं और यह दो टेबल स्कून छिली सोस दारीं और यह हाफ टी स्पून पुटिवी लाल भी एच है, इसमें हाफ दार रही हमें और नमक है, आप अपने जाइके के मताब दाहिए का तिनकी चाइनीज मसालो में नमक को डेडी होता है तो हम मिक्स कर लेंगे यह हम चाइनीज नमक दाड़े है, जीनो मतोर और यह बलक पेपर है आप टी स्पून अभी बस ही हमारी सब्जियां करंची से बनके तयार हो गए है, अब हम इसमें डालेंगे इस पैगडी जो हमने बोल कर ली थी, इसमें डालें, मिक्स कर लेंगे अब हम अब कर लेंगे अब हम अब हम अब आप लेंगे तो आप मिक्स कर लोगे यह हमारी स्पैगडी बनकी तयार हो गई है, अभी हम थोड़ी सी इसके उपर गरी ग्रीन अनियन डाल देते हैं अब हम चलते हैं, अब हम चलते हैं, यह से यह तो क्यार हो गई है, अब हम चलते हैं अब हम चलते हैं, थार्डी स्टेप की तरफ, यह हमने आदा की लोग गोईनेस चिकल ले लिए, यह देखिए, इसमें काट ली हमने, क्यूबस की तरफ हमने काट ली है, इस तरह से, अब हम चलते हैं, बनानी की तरफ, यह हमने चोप किया हुआ, गारलेख हम दाल देए इस बड़ा सा एक फ्राइब हो जाए पिर हम अपनी मुर्गी को डाल ज़ेगे अब बस अभी हमारे गार्लेट को गए प्राइब हम डाल गते हैं मुर्गी मुर्गी को हम जब तक भूनेंगे केस का फलर सपेड न होजें जब तक हम भूनेंगे यह रखिए जी हमारी मुर्गी प्राइब हो चुकी है गार्लिक के साथ अब हम इसमे डालेंगे स्पाइसिस स्पाइस हम डालेंगे ब्लेक पेपर आगा टी स्पूल यह कश्मीरी लाल मिर्च है इससे कलर अच्छा आता है और थोड़ा सा जीरा पाउडर यह डाल देंगे और थोड़ा सा चिली पैक और यह सोस डाल देंगे गार्लिक और जिल्जर की कमेटल सोस डाल देंगे यह सोया सोस डाल देंगे और यह चिली सोस डाल देंगे हम एक पानि लेंगे और नमक करेंगे और अच्छी परिकेसे साथ चाहिए नमक चैट करके दालेंगे कि इनके सारे चाहिनी समसालों में नमक होता है यह हमने चिंब्ला मेप चले लिए एक रेड और ग्रीन और यह वन अनियन डेलिया हमने चकोर में काट लिया है देडार देंगे अभी देखिए जी हमें अच्छी तरी किसे निक्स कर लिया है अभी हम इसे पांच मुट के लिए फ़र के फ्लेंगे फिर हम अपने सिंगा बुरियन राइस रिशावर करके बताते हैं यह देखिए जी हमारी चिकन सोस भी तयार हो चुकी है अभी हम इसमें पुरी सी ग्रीन अनियन डाल देते हैं उपसे बस अभी हम फ्लेम ओफ कर लेंगे अभी हम अपने यूज को रिशावर के फाइनल में प्रपाएंगे यह देखिए यूज हमारी सब चीजे तयार हो चुके है चिकन सोस और यह स्पगड़ी सी राइस सब हम तयार कर चुके हैं अभी हम आपको संबल करके दिखाते हैं यह हम चालों के हाफियर लगा देंगे हमारा देंगे लोगी स्पड़ीस लगीस ऩाइस कर आसे ते लगारे में अब यह हम अपनी चिकन जो बनाई हुई है यह दानेंगे उपर से अब यह हम दानेंगे सोस अब यह हमने गारले को और मिर्चों को फ्राई कर दिया था यह हम दाल देंगे इस पर हम सोस को दाल देंगे यह दिखें सोस के लिए हमारे सिंगापूरियन राइस बनके त्यार हो चुके हैं यह मेरी रेस्पी आपको कैसी लगी जरूर कोमेंट में बताएएगा और यह मेरी मैं अपने आएगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बैले कुण के निचे जो रेट कलर की है उसे जबाएगेगा बैले को भी प्रेस की जिएगा दोस्तों मेरे रिष्टदारों से शेर की जिएगा अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा गुआओं में मुझे याद र झाल